हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं बहुत ही बढ़िया हूं और उम्मीद है आप लोग भी एकदम बढ़िया होंगे अपने अपने घर पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही लाजवाब आयुर्वेदिक चूर्ण, आयुर्वेदिक फॉर्मूला के बारे में, जो कि सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स की मदद से बना है और इसको आप खुद अपने आप अपने घर पे बहुत ही आसानी के साथ बना सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आयुर्वेदिक फार्मूला जो आज मैं आपको बता रहा हूँ, ये बढ़ी हुई ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में, यानी diabetes को कंट्रोल करने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। इसके साथ साथ बढ़ी हुई ब्लड शुगर की वजह से आपकी बॉडी के अलग-अलग सिस्टम्स पे जो साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं उनको काउंटर करने में भी ये फार्मूला बहुत ही लाजवाब चीज़ है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस आयुर्वेदिक फार्मूला के बारे में कि इसमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स आपको लेने हैं, किस तरह से इसको तैयार करना है और कितनी डोज में और कब-कब इसको यूज़ करना है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। हाय, मेरा नाम dr saleem zaidi है। मैं एक आयुर्वेदिक और यूनानी मेडिसिन एक्सपर्ट हूं और मेरा मिशन है आपको सही तरीके से गाइड करना, जिससे आप एक हेल्दी और डिजीज़ फ्री लाइफ जी सकें नेचुरल चीज़ों की मदद से। और इसी क्रम में आज मैं आपको बता रहा हूं ये लाजवाब नुस्खा जो कि diabetes को ठीक करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकता है। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सिर्फ तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। पहली चीज़ जो इसमें आपको चाहिए वो है जामुन की गुठली, दूसरी चीज़ है करेला सूखा हुआ और तीसरी चीज़ है Gudmar. दोस्तों, ये तीनों ही चीज़ें सदियों से इस्तेमाल होती आई हैं और पुराने आयुर्वेदिक स्क्रिप्चर्स में भी इनका जिक्र है और ये बताया गया है कि ये आपके बॉडी के अंदर ब्लड शुगर को मेंटेन रखने का, उसको रेगुलेट करने का काम करती है। अगर हम साइंटिफिक डेटा की बात करें तो जामुन के अंदर दो बेसिक इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं, दो कंपोनेंट्स पाए जाते हैं जो बोलते हैं जैम्बोलिन और जैम्बोसिन। ये दोनों ही चीज़ें आपकी बॉडी के अंदर जो ग्लूकोज का एब्जॉर्प्शन होता है उसको स्लो डाउन कर देती हैं और हमारी बॉडी के अंदर इंसुलिन के प्रोडक्शन को भी और इंसुलिन की सेंसिटिविटी को भी बढ़ा देती है। अगर मैं बात करूं करेले की, तो करेला भी एक बहुत ही बढ़िया और जानी मानी चीज़ है शुगर को कंट्रोल करने के लिए। करेले के अंदर भी कुछ ऐसे कंपोनेंट्स पाए जाते हैं जो कि एक्टिवली हमारी ब्लड शुगर को कम करने का काम करते हैं। करेला भी हमारी बॉडी के अंदर इंसुलिन के प्रोडक्शन को और इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ा देता है। करेला एक बहुत ही बढ़िया ब्लड प्यूरिफायर भी है जो कि खून में से टॉक्सिन्स को एलिमिनेट करता है, खून को साफ़ करता है और बढ़ी हुई ब्लड शुगर की वजह से जो हमारी बॉडी के ऊपर अलग-अलग साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं उनसे भी हमें सेफ रखता है।
Gudmar की अगर मैं बात करूँ तो Gudmar एक तरह की बेल होती है जिसके पत्ते इस्तेमाल किए जाते हैं और ये एक बहुत ही पुरानी ayurvedic medicine है जो कि आपकी बॉडी के अंदर शुगर को कम करने का काम करती है। अगर मैं इसके नाम की बात करूँ तो इसके नाम से ही जाहिर है Gudmar. गुड़ का मतलब है मीठा और मार का मतलब है ख़त्म करने वाला, यानी शुगर को ख़त्म करने वाला। तो इसके पत्ते अगर साइंटिफिकली मैं आपको बताऊं तो साइंटिफिकली भी प्रूवन है कि हमारी बॉडी के अंदर इंसुलिन के प्रोडक्शन को बढ़ा देते हैं। हमारा जो पैनक्रियाज है, यानी वो ऑर्गन जहाँ से इंसुलिन सिक्रीट होती है, उस ऑर्गन को भी सेफ रखता है अलग अलग तरह की डैमेजेस से। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ भी इसके अंदर होती हैं जिसकी वजह से जो इंसुलिन प्रोडक्शन करने वाली सेल्स होती हैं वो सेफ रहती हैं और आपके अंदर जो है पूरी मात्रा में इंसुलिन बनती रहती है और शुगर जो है वो कंट्रोल में रहती है। तो ये तो मोड ऑफ एक्शन की बात हुई कि ये तीनों चीज़ें किस तरह से आपको फ़ायदा पहुंचाती हैं और किस लिए और किस कारण से इनको हमने इस फॉर्मूले के अंदर लिया है। अब देख लेते हैं कि इस फॉर्मूले को आपको किस तरह से बनाना है और किस तरह से कितनी डोज में और कब कब इस्तेमाल करना है। दोस्तों, इस आयुर्वेदिक चूर्ण को बनाने के लिए आपको चाहिए 100 ग्राम जामुन की गुठली, 100 ग्राम आपको चाहिए Gudmar के पत्ते और 100 ग्राम आपको चाहिए Karela. ये तीनों ही चीज़ें आपको सूखी हुई चाहिए। आपके आसपास कोई पंसारी की शॉप है तो वहाँ से आपको ये सब चीज़ें आसानी से मिल जाएंगी, या फिर आजकल ऑनलाइन भी ये सभी चीज़ें अवेलेबल हैं तो आप ऑनलाइन भी इनको परचेज़ करके मंगा सकते हैं। इन सभी चीज़ों को बराबर बराबर क्वांटिटी में आप ले लीजिए और उसके बाद किसी हमाम दस्ते में, खरल में या फिर अपने मिक्सर ग्राइंडर में इसको आप पीस लीजिए। जब इन चीज़ों का बारीक पाउडर बन जाए तो उसको एक सूती कपड़े के अंदर छान लीजिए या फिर किसी बारीक छन्नी के अंदर आप छान लीजिए और ये छना हुआ पाउडर आप एक एयर टाइट कंटेनर के अंदर स्टोर करके रख लीजिए। इस पाउडर के अंदर से आपको तीन से पाँच ग्राम यानी करीब आधा से एक चम्मच लेना है सुबह नाश्ता करने से आधा घंटे पहले, और यही सेम डोज यानी तीन से पाँच ग्राम आपको लेना है रात को खाना खाने से आधा घंटे पहले। पानी के साथ आपको इसको लेना है, पानी में मिलाना नहीं है, मुंह में डाल के फाँकना है, ऊपर से पानी पी के इसको स्वालो कर लेना है। अगर आपकी ऑलरेडी कोई आयुर्वेदिक दवाई या कोई एलोपैथिक दवाई चल रही है diabetes के लिए तो आप उसके साथ भी इसको लगा सकते हैं क्योंकि पूरी तरह से सेफ़ है। और उसके साथ जब आप इसको लगाएंगे तो आप धीरे धीरे देखेंगे कि आपकी जो blood sugar है वो और भी बेहतर तरीके से कंट्रोल होनी शुरू हो जाएगी और हो सकता है कि आपकी जो दवाई एलोपैथिक या बाकी चल रही हैं उनकी डोज़ भी आपको धीरे धीरे कम करनी पड़ जाए। उसके लिए आप अपने डॉक्टर से बाद में कंसल्ट कर सकते हैं और उनकी सलाह मशवरे से आप अपनी डोज़ भी कम कर सकते हैं। लगभग दो हफ्ते के अंदर आपको इस चूर्ण का जो असर है वो दिखने को मिलता है और आपकी जो diabetes है, आपकी जो blood sugar है वो कम होनी शुरू हो जाती है। अगर किसी वजह से आपको दो हफ्ते के बाद भी इसका असर नहीं दिखता है तो उस केस में आप इसकी डोज़ बढ़ा सकते हैं। करीब सात से आठ ग्राम भी यानी करीब एक से डेढ़ चम्मच तक भी आप इसको दिन में दो बार ले सकते हैं। लेकिन अगर इसकी डोज़ बढ़ाने के बावजूद भी यानी एक से डेढ़ चम्मच लेने के बावजूद भी आपको इससे फ़ायदा नहीं हो रहा है और आपकी शुगर कंट्रोल में नहीं आ रही है, इसका मतलब है कि आपकी जो diabetes है वो हायर ग्रेड में जा चुकी है और उसके लिए आपको हायर ट्रीटमेंट की ज़रूरत है।
तो अगर आप ऐसी कैटेगरी में आते हैं जहां आपको हायर ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, या फिर अगर आप कोई ऐसे इंसान है जिसके पास टाइम की कमी है और वो इन सब तामझाम में नहीं पड़ना चाहता है, तो उस केस में एक ayurvedic medicine भी आती है जो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, जो आप ले सकते हैं। इस ayurvedic medicine का नाम है N Veda S M B capsule. ये एक बहुत ही बढ़िया ayurvedic medicine है जो कि AYUSH department government of India द्वारा अप्रूव्ड है diabetes ट्रीटमेंट के लिए। इस मेडिसिन के अंदर आपको ये तीनों चीज़ें यानी जामुन, Gudmar और Karela तो मिलता ही मिलता है, इसके साथ साथ भी आपको बहुत सारी ऐसी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं जो कि मिलती हैं। फॉर एग्जांपल इसके अंदर आपको हरिद्रा भी मिलता है, इसके अंदर आपको शिलाजीत भी मिलता है, इसके अंदर आपको नीम भी मिलता है और इसके अंदर आपको विजयसार भी मिलता है। इसके अलावा भी बहुत सारे और भी इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि आपको इस प्रोडक्ट के अंदर मिलते हैं। ये सभी चीज़ें जो हैं साइंटिफिकली प्रूवन हैं आपकी ब्लड शुगर को मेंटेन करने के लिए, उसको कम करने के लिए। और सिर्फ ब्लड शुगर को मेंटेन करना ही नहीं, बढ़ी हुई ब्लड शुगर की वजह से आपकी बॉडी के अलग अलग सिस्टम्स पे जो साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं उनको भी ये प्रोडक्ट बहुत ही अच्छी तरीके से काउंटर करता है और आपकी बॉडी के बाकी सिस्टम्स को diabetes की वजह से होने वाले डैमेज से बचाता है। बढ़ी हुई ब्लड शुगर की वजह से अगर आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, आपको बॉडी में पेन रहता है, कमज़ोरी रहती है, थकावट रहती है, तो उस केस में भी आप इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं, जो इन चीज़ों में भी आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स इसकी मदद से मिलेंगे। इसको लेना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपको सिर्फ दो कैप्सूल लेने होते हैं सुबह नाश्ता करने से आधा घंटे पहले और दो कैप्सूल आपको लेने होते हैं रात को खाना खाने से आधा घंटे पहले। पूरी तरह से आयुर्वेदिक होने के कारण से पूरी तरह से साइड इफ़ेक्ट फ्री है, पूरी तरह से सेफ प्रोडक्ट है और जैसा कि मैंने आपको बताया आयुष डिपार्टमेंट द्वारा अप्रूव्ड भी है, तो इसकी क्वालिटी पर और इसकी इफिकेसी पे भी आप कोई शंका नहीं कर सकते हैं। इस प्रोडक्ट को आप अगर लेना चाहते हैं और अपने लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली एनवेदा की वेबसाइट से भी इसको ले सकते हैं या फिर आप Amazon, Flipkart वगैरह से भी इसको परचेज़ कर सकते हैं। परचेज़ करने के लिए जो लिंक्स हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिंड कमेंट में आपको मिल जाएंगे, वहाँ से डायरेक्टली क्लिक करके आप इसको ऑनलाइन मंगा सकते हैं। अब बारी आती है आपके सवालों की। तो आज का पहला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये है मिस्टर रोहुल पुरी का। मिस्टर रोहुल पुरी कहते हैं, Saleem sir, just want to give a feedback and need advice too. After watching your video, I started taking apple cider vinegar with zeera water in the morning and as a result, I am losing my weight and getting slim. Very good. Uh, which is distinctly noticed by family and friends, but have one concern that uh, uh, is this combination good for controlling pre-diabetic level and for kidney too? As I have a high BP problem and taking regular medicine for that, looking to hear you. Rohul Puri ji कह रहे हैं कि साहब मैंने आपने एक चीज़ बताई थी एप्पल साइडर विनेगर और ज़ीरा वाटर, तो वो मैं ले रहा हूँ मॉर्निंग में और इसकी वजह से मेरा जो वेट है वो भी लूज़ हो रहा है और मेरे फैमिली फ्रेंड्स उसको अच्छी तरह से नोटिस भी कर रहे हैं कि हाँ भाई आपका वेट कम हो रहा है।
तो इसके लिए तो ये बहुत ज़्यादा थैंकफुल हैं। इसके साथ साथ ये पूछ रहे हैं कि भाई अगर मुझे जो है प्री diabetes है, यानी मेरी थोड़ी diabetes जो है वो बॉर्डर लाइन पे रहती है, तो और मुझे किडनी में भी थोड़ा इम्प्रूवमेंट चाहिए, चाह रहा हूँ कि किडनी के फंक्शन अच्छा हो जाए क्योंकि मुझे बीपी की प्रॉब्लम भी है, तो उस केस में भी क्या मैं ये दोनों चीज़ें ले सकता हूँ, इनका क्या फ़ायदा है? देखिए, एप्पल साइडर विनेगर जो है वो एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है आपकी ओवरऑल पूरी बॉडी के लिए। एप्पल साइडर विनेगर आपको ब्लड प्रेशर कम करने में भी मदद करता है और आपको एज ए डायूरेटिक भी काम करता है, आपकी किडनीज़ के अंदर स्टोन बनने को भी कम कर देता है और किडनी की फंक्शनिंग को भी इम्प्रूव करता है, किडनी के अंदर इन्फेक्शन को भी दूर करता है इनफैक्ट। तो एक बहुत बढ़िया चीज़ है जो कि आप ले सकते हैं, ऑलरेडी ले रहे हैं, बहुत बढ़िया है। दूसरी चीज़ जो आप ले रहे हैं वो है ज़ीरा। ज़ीरा भी एक माइल्ड डायूरेटिक होता है, यानी ये भी पेशाब लाने में आपको मदद करता है, तो ये भी आपकी किडनी फंक्शन को भी इम्प्रूव करेगा और क्योंकि डायूरेटिक है तो आपको बीपी भी थोड़ा बहुत कम करने में इससे हेल्प मिलेगी और बाकी आपका वेट लूज़ और बाकी जो चीज़ें आपको हेल्प मिल रही है इससे वो तो एज इट इज़ मिलती ही रहेंगी। तो मेरी तरफ से पूरी तरह से रिकमेंडेशन है, आप इन चीज़ों को कंटिन्यू कर सकते हैं। आपको इन चीज़ों में भी यानी आपकी बीपी की प्रॉब्लम में भी और किडनी में भी काफ़ी ज़्यादा इससे हेल्प मिलेगी। आज का दूसरा सवाल है ध्रुव फिटनेस का। ध्रुव फिटनेस जो है ये बोल रहे हैं कि सर ऐसा बोलते हैं कि ये जो एक्चुअली इन्होंने सवाल पूछा है ये आपको बता देता हूँ, ये पूछा है इन्होंने इसबगोल वाली वीडियो पे, तो ये है इसबगोल के कॉन्टेक्स्ट में। इनका कहना है कि ऐसा बोलते हैं कि इसे लेने से रोज़ आदत पड़ जाती है और आंतें कमज़ोर हो जाती हैं, फिर बिना इसको लिए मोशन नहीं होता है proper, is it true? Dhruv fitness ji ये बिल्कुल भी ट्रू नहीं है, जिसने भी आपसे बोला है गलत बोला है, क्योंकि इसबगोल के अंदर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होती है जो कि आपको हैबिट फॉर्मिंग करे, आपके अंदर हैबिट पैदा कर दे, यानी आपको आदत पड़ जाए उसकी। मैंने जो ये वीडियो बनाई थी उसमें भी मैंने आपको क्लियरली बोला था कि इसकी आपको आदत नहीं पड़ती है, पूरी तरह से सेफ़ है, तो आराम से आप ले सकते हैं। इनफैक्ट इसबगोल लेने से आपकी आंतें कमज़ोर नहीं होती हैं, आपकी आंतें और स्ट्रेंथ होती हैं और उनकी जो कैपेसिटी है और बढ़ती है और आपका पेट भी साफ़ रहता है। तो पूरी तरह से इन चीज़ों पे मत जाइए, सुनी सुनाई बातों पे मत जाइए। एक्चुअल में इसका कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, आपको आदत नहीं पड़ती है। लॉन्ग टर्म आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं, पूरी तरह से सेफ़ है और पूरी तरह से नॉन हैबिट फॉर्मिंग चीज़ है इसबगोल। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इसमें बताई गई जो बातें थीं वो आपको ज़रूर diabetes कंट्रोल करने में मदद करेंगी। अगर आपके कुछ सवाल हैं या आप और कुछ जानना चाहते हैं तो मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपके कुछ ऐसे सवाल हैं जो आप चाहते हैं कि मैं आने वाली वीडियोस में उनके बारे में जवाब दूं तो वो भी आप मुझसे नीचे पूछ सकते हैं। आ, कुछ कंसर्न्स हैं अगर आपके या किस तरह की वीडियोस आप देखना चाहते हैं आने वाले समय में भी, ये भी कमेंट ज़रूर करिए ताकि हमें पता लगे कि किस तरह की आप लोगों की डिमांड है और किस तरह की वीडियोस हमें आने वाले समय में बनानी चाहिए। एक और बहुत कॉमन सा सवाल जो अक्सर मैं पढ़ता हूँ अपने कमेंट्स में वो ये कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि डॉक्टर साहब आपकी वीडियोस बहुत लंबी होती हैं, थोड़ा उन्हें शॉर्ट में बनाया करिए।
देखिए दोस्त, मेरी आदत है कि मैं जो भी वीडियोस बनाता हूँ उनकी कोई ऐसा स्क्रिप्ट नहीं होती है, कुछ लिखा हुआ नहीं होता है, तो जो भी मेरे मन में अंदर से आता है वो मैं ऑन द स्पॉट आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। और इसी वजह से कई बार शायद जज्बात में बह के वीडियो लंबी हो जाती होगी, या फिर कई बार कुछ चीज़ें होती हैं जिनको समझाना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और मेरी एक और कोशिश रहती है कि मैं जो भी चीज़ आपको बता रहा हूँ उसके पीछे का लॉजिक भी आपको समझा दूँ कि साइंटिफिकली क्या उसके बारे में स्टडी है या क्यों मैं उस चीज़ को आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, ताकि मेरा जो क्लेम है वो एटलीस्ट किसी चीज़ से बैक होना चाहिए, उसको एक सपोर्ट होनी चाहिए। एनीवेज, अगर आप चाहते हैं कि मैं बहुत छोटी छोटी वीडियोस बनाऊं तो वो भी मैं बना सकता हूं। इनफैक्ट वो मेरे लिए ज़्यादा आसान होगा, टाइम भी कम लगेगा, लेकिन फिर भी मेरी कोशिश रहती है कि आठ से दस मिनट के आसपास की वीडियोस हों जिसमें एटलीस्ट आपको पूरी नॉलेज भी मिल जाए और बहुत ज़्यादा टाइम भी आपका ना जाए। आप अगर ज़्यादा लंबी वीडियोस देखना चाहते हैं, ज़्यादा शॉर्ट वीडियोस देखना चाहते हैं, वो भी मुझसे कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा, ताकि मैं उसमें भी देखूं कि आप लोगों के ज़्यादातर को लंबी वीडियोस देखना पसंद है या छोटी वीडियोस देखना पसंद है और इतनी डिटेल आपको देखना पसंद है या नहीं है। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं, इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। अगर यहाँ तक वीडियो देख ली है दोस्तों और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि आने वाले समय में भी सभी वीडियोज़ आपको देखने को मिलती रहे। ये वीडियो अगर अच्छी लगी थी तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने जानने पहचानने वालों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए, ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.